हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Advocate Nitish Banka, आप हैं मेरे YouTube channel Lexspeak Legal में। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो प्रस्तुत करने जा रहा हूं, जिसमें मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि चाहे आपका 125 Crpc का केस हो या डोमेस्टिक वायलेंस का केस हो, इसको जो है जल्द से जल्द जो है ख़त्म करने का एक ये तरीका है, ये आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपके जो केस के फैक्ट्स हैं इस हिसाब से जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। इस पे जो है मैंने एक जजमेंट भी रिसर्च करी है, जजमेंट कहाँ मिलेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और अभी मैं बता रहा हूँ कि ये जो है तरीका क्या तरीका है जिससे जो है ये केस जो है सालों साल जो है चलते हैं, इनको जल्दी से जल्दी एक या दो मैक्सिमम हियरिंग में शुरू में ही ख़त्म कर दिया जाए। इसे कहते हैं प्ली ऑफ मेंटेनेबिलिटी, यानी आप जो है पहले से एक ऑब्जेक्शन रखिए कि जी, जी आप जो है कोर्ट को ये कहिए कि जनाब ये जो पिटीशन है 125 Crpc की या डोमेस्टिक वायलेंस की वो मेंटेनेबल ही नहीं है। आप कोर्ट में जाके ये बोलिए जज साहब को। आप ये भी बोल सकते हैं ये जो ग्राउंड जो मैं बता रहा हूँ यही ग्राउंड्स पे जो है ये प्ली ऑफ मेंटेनेबिलिटी जो है सुनी जाएगी आपकी। तो पहला ग्राउंड आप ध्यान से सुनिए, ज्यूरिसडिक्शन का ग्राउंड होता है। अब ज्यूरिसडिक्शन का ग्राउंड क्या होता है कि आप बोलेंगे जनाब ये जो वाइफ है, ये वाइफ ने जब ये पिटीशन फाइल की है वो इस टाइम पे जो है इस जगह की रेजिडेंट ही नहीं थी, इसने जो है जानबूझ के जो है इधर की ज्यूरिसडिक्शन बनाई है ताकि मुझे जो है हैरेस करा, करा जाए, क्योंकि मैं जो है दूसरी स्टेट में रहता हूँ। अगर आपके फैक्ट्स ऐसे मैचिंग हैं तो आप ये प्ली लीजिए, ज्यूरिसडिक्शन के ग्राउंड पे जो है आपकी जो पिटीशन है वो कोर्ट सुनेगा। और उसके बाद जो है कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट जो है सेक्शन 91 का जो है नोटिस इशू कर देगा और वहाँ से जो है लैंडलॉर्ड से या फिर जहाँ पे वो काम करती है वहाँ से सारा रिकॉर्ड जो है कोर्ट मंगा सकता है। दूसरी चीज़, अ, जो है पुलिस इंक्वायरी भी इनिशिएट कर सकता है। पुलिस जो है वहाँ विजिट करके जहाँ पे वो रहती है, है वाइफ, जिस, जिस, अ, जिस एड्रेस जो पिटीशन में जो है लिखा हुआ है वहाँ जो है अगर वाइफ रहती है तो वो पूरा वेरिफिकेशन करके जो है उसके बाद जो है मैजिस्ट्रेट के समक्ष जो है रिपोर्ट जो है पब-, जो है पुलिस वो देगी। तो यहाँ पे जो है ज्यूरिसडिक्शन का एक ग्राउंड है जो कि आप ले सकते हो। और दूसरा ग्राउंड ये है कि अगर वाइफ जो है बहुत ज़्यादा कमाती है, capable of maintaining herself, यानी अपने आप को मेंटेन कर सकती है, अपना भरण पोषण कर सकती है, तब भी आप जो है 125 Crpc के केस में ये ऑब्जेक्शन ले सकते हो मेंटेनेबिलिटी का कि जनाब मेरी वाइफ तो एम्प्लॉयड है, वो अच्छा कमाती है और वो जो है अपना जो है भरण पोषण कर सकती है। तो ये आप जो है आर्ग्यू कर सकते हो कोर्ट के सामने, पिटीशन में, अपनी एप्लीकेशन में डाल सकते हो। कोर्ट को जो है सबसे पहले आपका मेंटेनेबिलिटी का इशू डिसाइड करना पड़ेगा, उसके बाद ही जो है केस आगे बढ़ेगा। अगर कोर्ट को लगता है कि इसमें जो है एविडेंस की ज़रूरत है, अगर फेस ऑफ इट यानी ये सब फैक्ट्स जो है एडमिटेड होने चाहिए या पिटीशन में होने चाहिए, वाइफ ने अगर फाइल की है वो पिटीशन तो कि वो वर्किंग है या फिर उसकी जुरिस्डिक्शन का जो फैक्ट्स है वो क्लियरली मेंशन होने चाहिए कोर्ट के अंदर कि वो वहाँ रहती है, है ऐसे उसने जो है लिखा हुआ है और रिपोर्ट में ये आता है कि वो जो है वहाँ नहीं रहती है। जगह की आप ऑब्जेक्शन ले सकते हो। और दूसरा ऑब्जेक्शन जो मैंने आपको बताया केपेबल ऑफ वर्किंग है कि वो वर्किंग है, अपना भरण पोषण खुद से कर सकती है। तो ये दो ग्राउंड जो है आप इस पे जो है one twenty five Crpc और डोमेस्टिक वायलेंस का जो केस है वो मेंटेनेबिलिटी के ग्राउंड पे ही ख़त्म करवा सकते हो। तो यहाँ पे जो है ये एक एप्लीकेशन जाएगी और उस एप्लीकेशन पे जो है ऑनरेबल कोर्ट जो है, जज जो है वो डिसाइड करेंगे कि ये पिटीशन जो 125 Crpc की है या डोमेस्टिक वायलेंस की पिटीशन है मेंटेनेबल है या नहीं। इस पे जो है कोर्ट जो है फैसला करेगा। अब जो है मैं आपको नेक्स्ट चीज़ बता रहा हूँ कि ये जो है हर केस में जो है एप्लीकेबल नहीं है। और दूसरी चीज़ मैं ये बता रहा हूँ कि इस चीज़ की जजमेंट कहाँ मिलेगी। इस चीज़ की जजमेंट जो है आपको जो है मेरे वेबसाइट पे मिलेगी, उसका लिंक मैंने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। Thank you very much.